Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, ये आज मैं इस hanging plant के बारे में बताऊंगी आपको, जो कि मेरे इस छोटे से विंडो गार्डन पे लगा हुआ है। ये मेरा छोटा सा विंडो गार्डन है इंडोर में और सीढ़ियों के पास बना हुआ है। और किसी दिन मैं पूरा एक वीडियो बनाऊंगी अपने इंडोर विंडो गार्डन पे। तो ये हैंगिंग प्लांटर वहीं पे लगा हुआ है और काफ़ी खूबसूरत है ये। खूबसूरत होने के साथ साथ बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है बिल्कुल, यानी कि आप इसे इग्नोर कर दीजिए तो भी ये काफ़ी अच्छे से चलता है। बहुत ही खूबसूरत हो रहा है इस समय और इसलिए मैं चाह रही थी कि मैं आपको दिखाऊं। सामने विंडो से काफ़ी ब्राइट लाइट पड़ रही है अभी, इसलिए मैं इसका एग्जैक्ट लुक नहीं दिखा पा रही हूँ। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपको इसका एग्जैक्ट जो ब्यूटी है वो मैं दिखा पाऊँ, क्योंकि बहुत ही खूबसूरत लगता है ये सामने से। बिल्कुल भी वैसा ये कैमरे में नहीं आ पा रहा है जितना खूबसूरत ये सामने से लगता है। इस प्लांट को कई नामों से जाना जाता है, loropetalum, अल्टरनेंथ्रा, rubileaf और इरेजर नाम से, या फिर इसे lalsha नाम से भी जाना जाता है। कई सारे इसके नाम होते हैं और इसकी कुछ वैरायटीज़ भी होती है, बड़ी पत्ती छोटी पत्ती का डिफरेंस होता है थोड़ा, लेकिन इनकी जितनी भी वैरायटीज़ होती हैं लगभग इसी कलर में आपको मिलेंगी। काफ़ी कॉमन सा प्लांट है ये और कई लोग ऐसे कहते हैं कि चीफ प्लांट, तो चीफ प्लांट मैं नहीं कह पाऊँगी क्योंकि मेरे लिए हर एक प्लांट कीमती है। तो काफ़ी कॉमन सा प्लांट होता है ये, कॉमन इसलिए क्योंकि ये आसानी से आपको पार्क में, गार्डन्स में लगा हुआ मिल जाएगा। hedgeplant के रूप में इस प्लांट को लगाया जाता है, हेज के तरीके से लगाया जाता है, इसके हेज बनाए जाते हैं। और कलर ऐड करने के लिए बहुत ही अच्छा प्लांट है ये। आप अगर अपने गार्डन में कलर ऐड करना चाहते हैं तो आप इसे ज़रूर ऐड कर सकते हैं। बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है, बहुत बहुत ज़्यादा ही लो मेंटेनेंस प्लांट है। मैं क्या बताऊँ इसके बारे में। सच में फ्रेंड्स, इस प्लांट को बिल्कुल भी मैं केयर नहीं करती हूँ और ये बहुत सुंदर हो रहा है इस समय, तो बहुत ही प्यारा सा लग रहा है। वैसे ये फुल सन में अच्छे से रहता है, इसकी जो पत्तियों का कलर है वो और खिल के आता है। लेकिन मैंने इसे यहाँ पे लगाया है जो कि मेरा इंडोर है। सिर्फ विंडो से इस पे 10 से 15 मिनट की धूप पड़ती है, उसके बाद फिर पूरे दिन की इस पर ब्राइट लाइट पड़ती है, तो उसमें ही ये प्लांट काफ़ी अच्छे से चल रहा है। इसके पत्तियों के जो कलर है वो ग्रीन नहीं हो पाए हैं, अभी भी इसके कलर काफ़ी अच्छे हैं। और देखिए इसका प्रोपगेशन तो बहुत ही आसान है। इस तरह से इसकी जो नोड है, जगह जगह पे नोड होती हैं, उनमें रूट बनी बन जाती हैं। अभी भी आप इस पर रूट देख पा रहे हैं। तो इन इसे आप बस इसकी कटिंग को कट करके और मिट्टी में दबा दीजिए तो काफ़ी आसानी से ये प्लांट सरवाइव कर जाता है। और अगर आप इस प्लांट की कटिंग को छोटी-छोटी सी ऊपर से टिप की कटिंग्स को लेके भी 5-6 इंच की आप इसकी टिप कट कर लें और उससे भी आप पानी में डाल के भी रख दें तो 4 से 5 दिन के अंदर ही इसमें रूट इस आपको देखने को मिल जाएगी, रूट्स इसमें डेवलप हो जाती हैं और फिर जब आप उसे मिट्टी में लगाएंगे तो ये बिना मुरझाए बिल्कुल से सर्वाइव कर जाता है। और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, मैं अब थोड़ा पास से आपको दिखा रही हूँ। इस प्लांट की कोई भी ख़ास रिक्वायरमेंट नहीं है, बस आप इसे कैसी भी मिट्टी में लगा दें, पुअर से पुअर सॉइल में भी आप इसे लगाएंगे ये सर्वाइव कर जाता है। प्लांट है तो हमें पानी तो देना ही होता है। अक्सर मैं इसमें पानी देना भी मतलब क्योंकि ये मेरे बाकी इंडोर प्लांट्स के साथ रखा हुआ है तो उन पे मैं थोड़ा दो तीन दिन के बाद पानी डालती हूँ, तो इस पर भी मैं बाद में ही पानी डालती हूँ। कभी-कभी ज़्यादा दिन का गैप हो जाता है तब एकदम से इसकी पत्तियाँ यूँ झुक सी जाती हैं, यूँ लगता है कि ये प्लांट अब ख़त्म ही हो जाएगा, लेकिन जब भी मैं फिर इसमें दोबारा पानी डालती हूँ तो वापस खिल उठता है। तो इतना इजी है इस प्लांट का केयर करना। तो बिल्कुल जो फ्रेंड्स प्लांट्स का केयर नहीं कर पाते या जिन्हें लगता है कि एक इजी सा प्लांट हो ताकि जिसे हम लगा दें और बहुत ज़्यादा केयर ना करनी पड़े, उनके लिए ये प्लांट बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। और अगर जो लोग गार्डन में कलर ऐड करना चाहते हैं उनके लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। हैंगिंग प्लांटर पसंद करने वाले लोग भी इसे लगा सकते हैं। और मैं अब इसके बहुत सारे प्लांट रेडी करूँगी। कोई ख़ास इसमें फर्टिलाइज़र का किसी भी चीज़ का कोई भी वो नहीं है, बस आप इसे लगा दो, आराम से ये प्लांट आपके गार्डन में बना रहेगा, परमानेंट प्लांट की तरह ये चलता है और बार-बार इसका प्रोपगेशन आपको नहीं करना पड़ता है, ये खुद से ही मल्टीप्लाई होते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये प्लांट और वीडियो की जो प्लांट की जो इन्फॉर्मेशन है अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में इसी तरह के एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट के बारे में इंफॉर्मेशन लेके। Okay friends, bye.